स्वागत है आपका Abhi classes डाउट्स में और आपका प्रश्न है कि उदारवाद का क्या अर्थ है, यानी सवाल में सिर्फ पूछा गया है कि क्या अर्थ है। तो इस सवाल का जवाब में लिखेंगे कि उदारवाद शब्द लातीनी भाषा के मूल लीबर पर आधारित है, जिसका अर्थ है आजाद। यहाँ तक तो इसका अर्थ हो गया, लेकिन ऐसा प्रश्न परीक्षाओं में दो नंबर के लिए पूछा जा सकता है और दो नंबर के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चालीस शब्द कम से कम लिखने होंगे। तो अगर दो नंबर का जवाब बनाना है तो कुछ और चीजें जोड़ना पड़ेगा। तो आइए हम लिखेंगे कि नए मध्य वर्गों के लिए उदारवाद का मतलब था कि व्यक्ति के लिए आजादी और कानून के समक्ष सबकी बराबरी। उदारवाद एक ऐसे सरकार के पक्षधर थे जो सबकी सहमति पर बना हो, यानी वो कैसी सरकार चाहते थे, लोकतांत्रिक सरकार चाहते थे। यानी कहा जाए तो उदारवाद निरंकुश शासक और पादरी वर्ग के विशेष अधिकारों की समाप्ति, संविधान तथा संसदीय प्रतिनिधि सरकार का पक्षधर था। तो ये हो गया उदारवाद क्या है का अर्थ का सवाल का जवाब। ऐसे और सवालों के जवाब के लिए चैनल को Subscribe करें। और हाँ, अगर यही प्रश्न परीक्षा में एक नंबर के लिए पूछा जाएगा तो आपको यहाँ तक ही जवाब लिखना है, ठीक है। तो दोनों ही चीजें मैं आपको बता दिया, तो उम्मीद है आपको बेहतर समझ में आ गया होगा। ऐसे और सवालों के जवाब के लिए चैनल को Subscribe करें।